जय हिंद दोस्तों, स्वागत है सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Job FindeR में। देखिएगा आज मैं लाया हूं आपके लिए इस वीडियो में सामान्य ज्ञान के सामान्य ज्ञान के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न लाया हूं। ये जो प्रश्न है एसएससी जीडी के लिए तो बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाले हैं, ये बात आपको याद रखना है। यदि आप एसएससी जीडी की तैयारी करते हो, वीडियो को अंत तक जरूर देखना। मैं आपसे इस वीडियो में पूछूंगा तीस प्रश्न सामान्य ज्ञान के, और तीस प्रश्न में से आपके जितने प्रश्न सही निकलते हैं कमेंट में जरूर बताना, ताकि मैं भी जान सकूं आपकी एसएससी जीडी की तैयारी कैसी चल रही है। और एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा, प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाले हैं, आपको पता होना चाहिए एसएससी जीडी का जो पेपर होता है ना, जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं, इसलिए वीडियो को अच्छे से अंत तक जरूर देखना, यानी वीडियो को कंप्लीट देखना और अपना टेस्ट पूरा लगाना। आपको हर एक क्वेश्चन का आंसर साथ में बताते चलना है ताकि आपका साथ में डाउट क्लियर होता चले। तो चलिए बिना किसी देरी के आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में पूछा गया है, जहां कानून नहीं वहां स्वतंत्रता नहीं, यह किसने कहा था? ये आपको बताना है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जहां कानून नहीं वहां स्वतंत्रता नहीं, यह किसने कहा था? क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में पूछा गया है, आपको बताना है। राइट आंसर का option number B John Locke ने कहा था, ये बात आपको याद रखना है। बी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर दो है, मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम था। मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम था, ये आपको बताना है। क्या नाम था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, आपको बताना है। राइट आंसर का ऑप्शन नंबर सी मृतकों का टीला था, सी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर तीन में पूछा गया है, देखिए पूछा गया, आपको अच्छे से क्वेश्चन को समझना है ताकि आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए, आप अच्छे से करके आओ। देखिए पूछा गया है, औपनिवेशक भारत में भारतीय विधवाओं के लिए शारदा सदन स्कूल की स्थापना किसने की थी? ये आपको बताना है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये की थी पंडिता रमाबाई ने, ये बात आपको याद रखना है। बी ऑप्शन राइट होगा। आप समझ सकते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर चार में पूछा गया है, देखिए पूछा गया है सहारा अफ्रीका के किस हिस्से में स्थित है? सहारा अफ्रीका के किस हिस्से में स्थित है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर चार में पूछा गया है, तो ये है उत्तरी में, ये बात आपको याद रखना है। सी ऑप्शन राइट होगा। आप समझ सकते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर पाँच में पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर पाँच है, बांग्लादेश अपनी सीमा को किस भारतीय राज्य से साझा नहीं करता है? ये आपको बताना है। असम, त्रिपुरा, झारखंड, मेघालय। तो चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच का राइट आंसर आपको बताना है। तो झारखंड से साझा नहीं करता है बांग्लादेश, सी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर छह देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर छह में पूछा गया है, देखिए पूछा गया है, वैदिक युग में राजा अपनी जनता से जो कर वसूल करते थे उसे क्या कहते थे? क्या कहते थे? एक बार फिर से समझिए ताकि आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए, आप अच्छे से करके आओ। देखिए पूछा गया है वैदिक युग में राजा अपनी जनता से जो कर वसूल करते थे उसे क्या कहते थे? क्या कहते थे? वली कहते थे। ठीक है, बी ऑप्शन राइट होगा। आप समझ सकते हैं क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर सात में पूछा गया है रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी ये आपको बताना है। दयानंद सरस्वती, केशव चंद, राममोहन राय और विवेकानंद, चार ऑप्शन दिए हुए हैं तो आपको बताना है रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद ने। डी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर आठ है अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह निम्नलिखित में से किसके द्वारा एक दूसरे से अलग किए गए हैं? एक बार फिर से समझिए, क्वेश्चन हार्ड नहीं है, आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, ये बात आपको याद रखना है। ठीक है, पूछा गया है अंडमान द्वीप समूह, अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह निम्नलिखित में से किसके द्वारा एक दूसरे से अलग किए गए हैं, ये आपको बताना है। ये हुए हैं टेन डिग्री चैनल से, यानी दस डिग्री चैनल से हुए हैं। ए ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर नौ में पूछा गया है नादिर शाह के आक्रमण के समय दिल्ली का शासक निम्नलिखित में से कौन था? कौन था? मोहम्मद शाह था। ए ऑप्शन राइट होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर दस में पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर दस है, देखिए क्वेश्चन नंबर दस में पूछा गया है 1850 के दौरान ब्रिटेन डैश कहलाने लगा। तो 1850 के दौरान ब्रिटेन क्या कहलाने लगा ये आपको बताना है। ऑप्शन ए छोटा महाद्वीप, ऑप्शन बी दुनिया का कारखाना, ऑप्शन सी मजदूरों का राजा, ऑप्शन डी फैक्ट्री का मालिक। तो क्या कहलाने लगा 1850 के दौरान ब्रिटेन, ये आपको बताना है। ये कहलाने लगा दुनिया का कारखाना, बी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में पूछा गया है, देखिए पूछा गया है क्वेश्चन नंबर ग्यारह में पूछा गया है समाजवाद मूलतः किसका आंदोलन है? तो किसका आंदोलन है ये आपको बताना है। कामगार का। डी ऑप्शन राइट होगा। आप समझ सकते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर बारह में पूछा गया है निम्नलिखित में से किस देश की सीमा इराक के साथ नहीं लगती है? निम्नलिखित में से किस देश की सीमा इराक के साथ नहीं लगती है, ये पूछा गया क्वेश्चन में आपको अच्छे से समझना है। तो किस देश की नहीं लगती है? तो ये नहीं लगती है लेबनान की, आपको याद रखना है। आप समझ सकते हैं डी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं कौन सा। क्वेश्चन नंबर तेरह में पूछा गया है सिंधु घाटी सभ्यता के निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा स्थान सिंधु नदी के किनारे पर स्थित था? ये आपको बताना है। लोथल, मोहनजोदड़ो, कालीबंगन, हड़प्पा। तो राइट आंसर आपको बताना है। राइट आंसर का ऑप्शन नंबर बी मोहनजोदड़ो आपको याद रखना है, बी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर चौदह में पूछा गया है दिल्ली सल्तनत का कार्यकाल कब समाप्त हुआ? दिल्ली सल्तनत का कार्यकाल कब समाप्त हुआ ये आपको बताना है। ये हुआ 1526 ईस्वी में, बी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में पूछा गया है प्रसिद्ध गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है? प्रसिद्ध गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है ये आपको बताना है। राइट आंसर का ऑप्शन नंबर सी ऋग्वेद से लिया गया है, सी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर सोलह देखते हैं कौन सा। देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह में पूछा गया है रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा लिखित गीत जनगण मन सर्वप्रथम जनवरी 1912 में किस नाम से प्रकाशित हुआ था? तो किस नाम से प्रकाशित हुआ था ये आपको बताना है। ये हुआ था भारत भाग्य विधाता के नाम से प्रकाशित, ये बात आपको याद रखना है, ठीक है। सी ऑप्शन राइट होगा। उम्मीद है आप समझ सकते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखते हैं कौन सा है। देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह में पूछा गया है पृथ्वी की सतह पर भूकंप के केंद्र के ठीक ऊपर के बिंदु को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? एक बार फिर से समझिए, मैं रिपीट करता हूँ। देखिए पूछा गया है पृथ्वी की सतह पर भूकंप के केंद्र के ठीक ऊपर के बिंदु को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? उत्केंद्र कहते हैं ना। सी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर अठारह देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर अठारह में पूछा गया है चीन की ग्रेट वॉल यानी चीन की महान दीवार का निर्माण किसने कराया था? चीन की दीवार का निर्माण किसने कराया था ये आपको बताना है। ये कराया था सिंह वाग ने, आपको याद रखना है। आप समझ सकते हैं बी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में पूछा गया है निम्नलिखित में से बलबन से लेकर तुगलक तक सभी सुल्तानों के संरक्षण का किसने उपभोग किया? तो किसने किया ये आपको बताना है। अमीर खुसरो ने किया, सी ऑप्शन राइट होगा। देखिए हिस्ट्री का क्वेश्चन है, थोड़ा घुमा के पूछ लिया जाता है, आप समझ सकते हैं, सी ऑप्शन राइट होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर बीस देखते हैं कौन सा। देखिए क्वेश्चन नंबर बीस में पूछा गया है पुर्तगाली संस्कृति के अवशेष भारत में कहाँ पाए जाते हैं, ये आपको बताना है। एक बार फिर से समझिए। देखिए पूछा गया है पुर्तगाली संस्कृति के अवशेष भारत में कहाँ पाए जाते हैं, तो ये पाए जाते हैं गोवा में। ए ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस में पूछा गया है भारत की संविधान सभा किसके कहने पर बनाई गई थी, ये आपको बताना है। तो ये बनाई गई थी कैबिनेट मिशन के तहत, ये बात आपको याद रखना है।
डी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर बाईस देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर बाईस में पूछा गया है, देखिए पूछा गया मार्को पोलो किसके लिए विख्यात है। क्वेश्चन नंबर बाईस में पूछा गया, आपको अच्छे से समझना है ताकि आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए, आप अच्छे से करके आओ। मार्को पोलो किस लिए विख्यात है ये आपको बताना है। तो ये है चीन, भारत और एशिया के यात्रा करने के लिए विख्यात है Marco Polo. B option right होगा। क्वेश्चन नंबर तेईस देखते हैं कौन सा। क्वेश्चन नंबर तेईस में पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस देश का आलेखित संविधान है? किस देश का है आलेखित संविधान पूछा गया, आप समझ सकते हैं तो यूके का है, ये बात आपको याद रखना है। बी ऑप्शन राइट होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर चौबीस देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर चौबीस में पूछा गया कुतुब मीनार किस प्रसिद्ध शासक ने पूरा कराया था? तो कराया था किसने कराया था पूरा? ये कराया था इल्तुतमिश ने। बी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस में पूछा गया है, देखिए पूछा गया है स्वामी दयानंद सरस्वती ने प्रथम आर्य समाज अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में कहाँ स्थापित किया था? तो कहाँ किया था? लाहौर, अहमदनगर, मुंबई, नागपुर। तो चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, राइट आंसर आपको बताना है। राइट आंसर का ऑप्शन नंबर सी मुंबई में, आपको अच्छे से याद रखना है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस में पूछा गया है प्रथम केंद्रीय विधानसभा का गठन कब किया गया? आपको बताना है प्रथम केंद्रीय विधानसभा का गठन कब किया गया था। क्वेश्चन नंबर 26 में पूछा गया है, तो ये किया गया था 1921 में। सी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर 27 देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर 27 में पूछा गया है अमर राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रचयिता हैं। अमर राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रचयिता हैं तो कौन है, ये आपको बताना है। बंकिम चंद्र उपाध्याय, आपको याद रखना है। सी ऑप्शन राइट होगा, आप समझ सकते हैं क्वेश्चन को, सी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, देखिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस में पूछा गया है किस गवर्नर जनरल ने रोपड़ में रणजीत सिंह का रणजीत सिंह का बड़े सम्मान के साथ स्वागत किया था, ये आपको बताना है। तो किसने किया था? ये किया था विलियम बेंटिंक ने। बी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखते हैं कौन सा है। क्वेश्चन नंबर उनतीस में पूछा गया है निम्नलिखित में से किसे भारत का निम्नलिखित में से किसे भारत का तोता कहा जाता है? निम्नलिखित में से किसे भारत का तोता कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर उनतीस में पूछा गया है। तो ये कहा जाता है अमीर खुसरो का, आपको याद रखना है। बी ऑप्शन राइट होगा, अमीर खुसरो का भारत का तोता कहा जाता है। बी ऑप्शन राइट होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर तीस देखते हैं कौन सा क्वेश्चन नंबर तीस है और अपनी वीडियो के लास्ट क्वेश्चन है। उम्मीद है आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो क्वेश्चन नंबर तीस में पूछा गया है सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर बंदरगाह कौन सा है? आपको बताना है सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर कौन सा है। क्वेश्चन नंबर तीस में पूछा गया है लोथल है। बी ऑप्शन राइट होगा। उम्मीद है आप अच्छे से क्वेश्चन को समझ सकते हैं और जिन्होंने वीडियो को लाइक नहीं किया है सभी लोग वीडियो को लाइक करेंगे, अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करेंगे और चैनल पर नए हैं यानी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।